Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ शाही बड़ा की रेसिपी। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, Dahi bada नहीं, शाही बड़ा। ये देख सकते हैं आप कितना डिलीशियस है और बहुत ही ज़्यादा यम्मी, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बन जाएगी। तो बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं। वड़े बनाने के लिए हमने यहाँ पे दोनों इक्वल क्वांटिटी में उड़द की दाल और चने की दाल को 5 से 6 घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। अब हम इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और एक मिक्सिंग जार में इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे हम 3 से 4 हरी मिर्च यूज़ कर रहे हैं और इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक। साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, जिससे हमारे वड़े का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। हम इसमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं डालेंगे, जैसा कि मैंने आपको कहा था। थोड़े से टेस्ट के लिए हम इसमें डाल देंगे हल्का सा जीरा। और अब इसमें लीड लगाकर इसका एक फ़ाइन पेस्ट रेडी कर लेंगे। आप देखिए ये कितना परफेक्ट फ़ाइन पेस्ट रेडी हुआ है। हमने यहाँ पे हल्का सा पानी भी यूज़ किया था क्योंकि हमें इसका फ़ाइन पेस्ट रेडी करना है, जिससे हमारे वड़े बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। ये देखिए गाइस, अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। आप इसका टेक्सचर देखिए, बहुत ही प्यारा, बहुत ही स्मूथ टेक्सचर निकला है। जब भी इसका पेस्ट बनाइए तो आप उसमें पानी ज़रूर ऐड कीजिएगा, जिससे बहुत ही स्मूथ टेक्सचर बनकर रेडी होगा। आप देख सकते हैं गाइज इसका टेक्सचर। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं हल्का सा एवरेस्ट का हींग, जो डाइजेशन में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है। अब हम इसे बहुत अच्छी तरह से फेंटेंगे एक ही डायरेक्शन में। आप चाहे तो इसे हाथ से भी फेंट सकते हैं या विस्कर से भी फेंट सकते हैं। स्मूथ टेक्सचर देने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर लेंगे। आप देखिए ये कितना परफेक्ट टेक्सचर रेडी हुआ है। अच्छे से फेंटने की वजह से इसमें बबल्स आ गए हैं। अब हम इसे रेस्ट के लिए 10 से 15 मिनट रख देंगे। दूसरी तरफ यहाँ पे हमने पैन में रिफाइन ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और एक एक करके हम सारे वड़े को इसमें डाल देंगे। फ्लेम को हम मीडियम टू लो ही रखेंगे। आप देखिए डालते ही ये कितनी अच्छी तरह से ऊपर आ जा रहा है, इसलिए मैंने कहा था इसे अच्छी तरह से हमें फेंटना है। बहुत सारे लोग Vada Curry जब बनाते हैं तो वो बेसन का बनाते हैं, बट मैं डिफरेंट स्टाइल में बना रही हूँ दाल से। दाल से ये और भी ज़्यादा डिलीशियस हो जाती है। और अगर आपके घर पे सब्जी ना हो या नॉनवेज ना हो, आप इसको बनाइए, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगने वाली है गाइस। और वैसे भी ये शाही है, तो मैं आपको बताऊंगी इसमें मैंने क्या शाही स्टाइल दिया है। इसे इस तरह से हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। आप देखिए कितनी अच्छी तरह से बिल्कुल फूले फूले स्पॉन्जी हमारे वड़े बनकर रेडी हैं। देख सकते हैं गाइस आप कितना स्पॉन्जी लग रहा है, ये कितनी परफेक्टली फूला है। आप चाहे तो बेसन का बनाते हैं, बट दाल का बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है। ये देखिए हमने यहाँ पे सारे वड़े रेडी कर लिए हैं, कितने सॉफ्ट बने हैं ये वड़े, आप देख सकते हैं गाइस। और ये बड़ों के साथ एक छोटा भी आ गया है। <laughs> अब हम इसे एक फोर्क से प्रिक कर लेंगे हल्का हल्का, ताकि जब हम कढ़ी में इसे डालें तो ये अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर ले।
दूसरी तरफ हम मसाले रेडी करेंगे। यहाँ पे हमने एक बड़ा साइज़ का प्याज इस तरह से फाइन चॉप कर लिया है, एक टमाटर को हमने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है और साथ ही शाही टेस्ट देने के लिए ऑब्वियसली काजू और थोड़ा सा नारियल लिया है हमने। आप चाहे तो थोड़े से और ड्राई फ्रूट्स या पोस्ता दाना भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने कहा है कि बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बहुत ही डिलीशियस शाही वड़े बनाने वाले हैं हम। यहाँ पे हम प्याज को अच्छी तरह से हल्का सा ब्राउन कर लेंगे 1 से 2 मिनट तक। उसके बाद हम ये ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल देंगे और हल्का सा इसे भी रोस्ट कर लेंगे। ये बहुत ही इजी प्रोसेस है गाइज, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए अपने घर पर। ये देखिए इसका कलर हल्का सा चेंज हो गया है। अब हम थोड़ा सा बीच में स्पेस कर लिया है और टमाटर को डाल देंगे और हल्का सा इसे भी भूनने देंगे। इस तरह से हम इसे चला लेंगे। 2 से 3 मिनट तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर इस तरह से भूनने देंगे। जब हम इसका पेस्ट बनाएं तो वो अच्छी तरह से फाइन पेस्ट रेडी हो। ये देखिए कुछ देर भूनने के बाद ये इसका कलर बहुत अच्छा हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके एक प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़ी देर इसे हवा में रख देंगे, हल्का ठंडा हो जाए। उसके बाद हम मिक्सिंग जार में डालेंगे। यहाँ पे हम ले रहे हैं आधा छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़े से हल्दी पाउडर और थोड़ा सा पानी। अब हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी है। आप चाहे तो यहाँ पे ग्रीन चिलीज़ भी यूज़ कर सकते थे, बट हम यहाँ पे रेड चिली पाउडर यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे हमने थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी, एक तेज़पत्ता और थोड़ा सा जीरा। बचे हुए तेल में हम इसे डाल देंगे, हल्का सा क्रैकल होने देंगे और जो मसाले हमने यहाँ पे रेडी किए थे उसे डाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से भूनेंगे पहले हाई फ्लेम पर 1 से 2 मिनट तक, जिससे इसका कच्चापन बिल्कुल चला जाए। ये देखिए गाइस, इसको इस तरह से भूनते भूनते इसका कलर हल्का हल्का चेंज होने लगेगा और इसमें से एक बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। ये देखिए कुछ देर भूनने के बाद ये ऑयल रिलीज़ करने लगेगा, तब हम इसमें ऐड कर लेंगे पानी और इसे वापस से इस तरह से भून लेंगे, क्योंकि हमें इसी से कढ़ी बनानी है और हमें शाही Vada Curry बनाना है। हम इसमें ऐड कर ले रहे हैं थोड़ा सा और नमक, क्योंकि हमने थोड़ा सा नमक वड़े में भी यूज़ किया था तो इसलिए इसमें भी हम नमक डालेंगे और इसे अच्छी तरह से चला लेंगे और इसे ढककर कुछ देर कुक होने देंगे।
कुछ देर तक हम इसे कुक होने देंगे जब तक इसका ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। कुछ देर हो चुका है, ये देखिए ऑयल ऊपर आने लगा है। अभी भी हल्का हल्का कच्चा लग रहा है, इसलिए हम फ्लेम को मीडियम रखते हुए लीड हटाकर इसे कुक होने देंगे और बीच बीच में इसे इस तरह से चलाते रहेंगे। ये देखिए कुछ देर के बाद ऑयल ऊपर आ चुका है, मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं और इसमें से एक बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। है ना ये इजी Vada Curry, बहुत ही डिलीशियस भी है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बनेगी। मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम सारे बड़े जिसमें हमने प्रिक करके रखा था फोर्क से, इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले इसके अंदर हल्के हल्के चले जाएं। आप देखिए इसका कलर बहुत ही प्यारा आया है। अब कढ़ी को के लिए हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी हम थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेगा। क्योंकि हमारे वड़े बहुत ही सुपर सॉफ्ट बने हैं तो वो पानी थोड़ा ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा। जब तक ये कुक हो रहा है हम दूसरी तरफ कसूरी मेथी को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। इसकी वजह से हमारे कढ़ी का टेस्ट बहुत ही डिलीशियस आएगा। ये देखिए कुछ देर के बाद हमारे जो कढ़ी है वो भी अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। यहाँ पे रोस्टेड कसूरी मेथी को हम हाथ से हल्का सा मसल कर उसके ऊपर स्प्रेड कर लेंगे। ये देखिए ये इसका टेस्ट इंक्रीज़र है। अगर आपके पास हो कसूरी मेथी तो आप डाल लीजिए, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वापस से इसे 2 से 3 मिनट तक कुक होने देंगे। ग्रेवी को हमें बहुत ज़्यादा नहीं सुखाना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये ऑलरेडी एब्जॉर्ब कर लेगा। और वापस से हम इसे 2 से 3 मिनट तक कुक होने देंगे। ये देखिए गाइस, ऑलरेडी ग्रेवी हल्का सा एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। लग रहा है ना सुपर सॉफ्ट Vada Curry, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। आप देखिए इसका ग्रेवी का कलर और टेक्सचर बहुत ही प्यारा आया है। अब हम इसे सर्व करेंगे इसके ऊपर फ्रेश मलाई डालकर। आप चाहे तो धनिया का पत्ता भी डाल सकते हैं और इसे गर्मा गर्म पूड़ियों के साथ सर्व कीजिए, मज़ा ही आ जाएगा। तो है ना डिलीशियस Vada Curry. आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए गाइज़, इस तरीके से आपको बिल्कुल पसंद आएगी। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह से इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मिलते रहें। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसे शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।